तो दोस्तों ये है wings phantom 315 truly wireless earbud और आज का हमारा टॉपिक है how to reset Wings Phantom 315 earbud, यानी कि Wings Phantom 315 earbud को रीसेट कैसे करते हैं। तो इस रीसेट करने के लिए आपको करना क्या, सिंपल आपको अपने दोनों ईयरबड्स को इसके चार्जिंग केस में से बाहर निकाल लेना है और बाहर निकालने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि दोनों ईयरबड्स के जो ऊपर में आप सबको जहाँ पे एलईडी लाइट इंडिकेशन देखने को मिलता है वहीं पे आप सबको टच कंट्रोल भी मिलता है। तो हमने करना है क्या, सिंपल दोनों ईयरबड्स के ऊपर पांच बारी हमने टैप करना है। तो यहाँ पे जो एलईडी लाइट है दोनों ईयरबड का वाइट लाइट ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद हमारा जो लाइट है वो ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे ये चीज़ मैं आप सबके सामने लाइव करने जा रहा हूँ, तो प्लीज़ आप सब वीडियो को पूरा ध्यान से देखते रहिएगा। तो यहाँ पे हम दोनों ईयरबड्स के ऊपर पाँच बारी टैप कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा देखिए दोनों ही ईयरबड में जो वाइट एलईडी लाइट है वो ब्लिंक करना स्टार्ट हो चुका है। और ब्लिंक करने के बाद अब आपको इसे करना क्या है, सिंपल इसके वापस इसके चार्जिंग केस में रख देना है। तो यहाँ पे हम इन दोनों ईयरबड्स को इसके चार्जिंग केस में रख देते हैं और रखने के बाद अब आपको करना है क्या, सिंपल इस चार्जिंग केस को हमने बंद कर देना है। और बंद करने के बाद अब आपको एक से दो सेकंड का वेट करना है और वापस इसके चार्जिंग केस को ओपन कर देना है। तो जैसे हम इसके चार्जिंग केस को ओपन करेंगे ठीक वैसे ही हमारा जो Wings Phantom 315 earbud है वो रीसेट कम्प्लीटली डन हो जाएगा। अब आपको करना है कि सिंपल आपको अपने दोनों ईयरबड्स को इसके चार्जिंग केस में से बाहर निकाल लेना है और इसे अपने किसी भी मोबाइल के साथ कनेक्ट करके चेक कर सकते हो, इसका जो भी प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका होगा। तो गाइस इस तरीके से आप सब Wings Phantom 315 earbud को रीसेट कर सकते हो। अगर आप सबको इस ईयरबड से रिलेटेड और भी कुछ मुझसे पूछना हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आप सबका रिप्लाई जरूर करूँगा। और अगर आप सबको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना और अगर आप सब हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही लेटेस्ट गैजेट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।